ये एक 3.8 क्वेश्चन नंबर है। इसमें जानबूझ के वैल्यू जो दी गई वो ऐसी दी गई देखने में लगे व्हीटस्टोन ब्रिज। हम्म, जैसे कि व्हाट स्टोन ब्रिज, तो अपने आप समझेगा व्हीटस्टोन ब्रिज, बोले हमने पूछा नहीं था, हमने तो व्हाट स्टोन ब्रिज पूछा था। सुनिए ध्यान से भाई, अगर इस रेजिस्टेंस का नाम ले लें आर वन, इधर देखिए, इस रेजिस्टेंस का नाम ले लें are to, इसका ले लें आर थ्री, इसका ले लें आर फोर, इसका ले लें आर फाइव, तो इसका इसका रेशियो कितना आ रहा है, टेन अपान फाइव कितना आ रहा है, वन अपान टू, इसका इसका कितना आ रहा है, five upon ten, two upon one. तो क्या ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज नहीं है? क्या ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है कि नहीं है? नहीं है ना, इसलिए यहाँ पर व्हीटस्टोन ब्रिज का कंसेप्ट नहीं लगेगा। व्हीटस्टोन क्या कहते हैं, वो कहते हैं अगर इसका रेशियो इक्वल है इधर करंट फ्लो नहीं होगी, यहाँ करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, यहाँ इसका नाम दे दो आर सिक्स, नाम देने से क्या होता है, आप मत दीजिए नाम, उसको समझने के लिए दिया, आप आर वन are to ना लिखिएगा, वो हम यूज़ करेंगे नहीं, हटा दो इसको, जानने के लिए आपको लिखाया गया है, इसके बाद आप इसको गायब कर दीजिए। नहीं लिखा रहे हैं तुम कैसे गायब करोगे, कहीं वो वाइटनर लगा देंगे, नहीं नहीं लिखा तब भी दिक्कत है, आपको तो लिखना ही पड़ेगा, आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा, लिख दो R one, R two, R three, R four, R five. आपको इसलिए लिखना पड़ेगा कि आपको ये कैसे दिखाना पड़ेगा बैलेंस है कि अनबैलेंस्ड है, ठीक है। अब देखो यहाँ से करंट I flow हुई है ना, अब यहाँ पर करंट आके दो भागों में ब्रेक हो गई, थोड़ी करंट इधर चली गई, इस इधर कौन सी गई I one, और इधर कौन सी गई आई टू, आई दो भागों में ब्रेक हुई है ना, तो एक इक्वेशन तो आपको आ गया I is equal to I one plus I two, पहली इक्वेशन, ठीक है। भाई प्रॉब्लम जितनी वैल्यू निकालनी है उतने इक्वेशन चाहिए, हम सॉल्व पूरा नहीं करेंगे इसको। जब करंट यहाँ पहुंची और ये यहाँ पहुंची, अब यहाँ डिसाइड करना करंट इधर जाएगी या इधर जाएगी अंदर, ये डिपेंड करता है। हम अपने हिसाब से कुछ भी मान लें, हमको मालूम नहीं, जब नहीं मालूम तो अपने हिसाब से मानेंगे। तो यहाँ पर करंट हमने क्या मान ली I three, और इधर क्या हो जाएगी, अब आई फोर ना मान लेना, हर जगह I one, I two, I three, I four unknown value बढ़ती जाएंगी। जब इस I one में से इधर I three flow हो गई, इधर कितनी बची I one minus I three, यहाँ पर आई टू आकर के मिली और यहाँ पर I three नीचे आ गई, दोनों यहाँ मिली। और कहाँ से आ रही हो, कहना इधर से आ रही हैं, हम इधर से आ रही हैं, तो अब थोड़ी सी अंदर जाएंगे, अब किधर जाएंगे, दोनों मिलकर के अपना मॉर्निंग वॉक करते हुए इधर जाएंगे, I one I two plus I three, और यहाँ <clears throat> मिल करके आई हो जाएगा आई। डायग्राम समझ में आ गया?
आपको कितने क्लोज लूप दिख रहे हैं उतने ही किरचॉफ्स लगा दो। आप देखो आपको उतने ही क्वेश्चन मिल रहे हैं। इसमें I one, I two, I three तीनों अननोन वैल्यू हैं, क्योंकि अब आप कहेंगे आई भी है तो आई की वैल्यू I one I to के फॉर्म में मिल जाएगी। तो आपके अननोन कितनी वैल्यूज हैं, I one, I to और I three, तो तीन इक्वेशन मिल जाए, काम चल जाएगा। तो पहले तो आप क्लोज लूप कौन सा ले लीजिएगा, A B D A, in close loop, in closed loop A B D A by Kirchhoff's second law. ये एक में लिख रहा हूँ, सब में नहीं लिखूंगा। अच्छा, जो मैंने क्लोज लूप लिया है वही मेरी कैलकुलेशन की डायरेक्शन भी है, ठीक। आप सुनो ध्यान से दुनिया वालों, इधर से हम गए I one के साथ, है ना, I one के साथ गए तो रेजिस्टेंस मिला टेन, टेन रेजिस्टेंस में I one करंट फ्लो हो रही है, तो कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, टेन I one plus या माइनस, माइनस, करंट के साथ माइनस। आगे गए, इधर एंट्री मारे, current I three, resistance five, minus का फाइव I three, ठीक है। इधर से गए, लौट के आए, करंट डायरेक्शन चेंज हो गई, plus five I two is equal to zero. Five से इसको डिवाइड कर दो छोटा करने के लिए, तो क्या आएगा, माइनस का टू I one minus का I three plus का I two is equal to zero, question number two. समझ में आई बात? एक ही क्वेश्चन ये आ गई। नींद आ रही क्या? वो चुप पे बैठे हो, आज तुम्हारे दोस्त नहीं आए क्या वो वाले? अब देखो ये लूप देखो, बी सी डी बी, दूसरा है in close loop, in closed loop B C D B, Kirchhoff's लगे हुए हैं। सुनिए ध्यान से, यहाँ से चलना शुरू हुए, करंट कितनी है, I one minus I three, resistance five, current के साथ चल रहे हैं तो क्या आएगा, माइनस का five I one minus I three. आगे गए, मुलाकात इनसे हुई है, करंट के अपोजिट यानी कि plus I two plus I three into resistance ten, entry मारे, माइनस माइनस प्लस, कहाँ हो भाई, करंट के अपोजिट जा रहे हैं, कुछ हो बोल दो, minus plus minus plus minus, <laughs> जो मन हो तो बोलो। Plus five I three is equal to zero, इसको भी फाइव से डिवाइड कर दो, तो माइनस का ब्रैकेट खोल दो, माइनस का I one plus का I three plus का आई टू प्लस का I three, sorry to भी है ना, two I two and two I three और प्लस का I three is equal to zero. कुछ कैलकुलेट करो, <clears throat> माइनस I one अकेला है, अकेला रहने दो, I three plus two I three, three I three और प्लस टू आई टू बराबर जीरो। एक क्वेश्चन नंबर कौन सा हो गया, थ्री। यहाँ पहुंचे, एक लूप ये दिख रहा है आपको, जी ए डी सी एफ दिख रहा है, ये वाला पूरा ये रास्ता, क्यों नीचे नीचे वाला रास्ता, इसे नोट करिए पहले आप। <clears throat> सीरीज पैरेलल अगर करना इतना आसान होता तो किरचॉफ पागल थोड़े रहे जो कॉम्प्लेक्स सर्किट के लिए फॉर्मूला बता गए, ठीक है। वो क्वेश्चन यहाँ ये नहीं उठता है कि आप कोई टफ रूल लगा रहे हैं, इजी रूल लगा रहे हैं, जहाँ पर गलती होने के चांसेस कम हो, ठीक है। यहाँ सीरीज पैरेलल करने में दिक्कत आएगी, इस रेजिस्टेंस को खोल के बनाना दिक्कत है, इसलिए संभव दिक्कत हो रही है, और तो बना सकते हैं। फिर जैसे दिमाग चल जाए आपका वैसे करो। अब देखो इन क्लोज लूप कौन सा लूप लेंगे, यहाँ शुरू करो, G A D C F G, D A G, नहीं कहाँ से शुरू किया, G A D C F G. अब शुरू कहाँ से करते हैं, यहीं से शुरू कर देते हैं। करंट आई टू, करंट के साथ माइनस, तो माइनस का फाइव आई टू, यहाँ गए करंट के साथ minus I two plus I three, resistance कितना है टेन, आगे गए मिल गई बैटरी, बैटरी के प्लस टर्मिनल की तरफ जा रहे हैं तो प्लस का टेन आएगा ना, प्लस का टेन, और ये करंट के साथ जा रहे हैं ना, ये करंट डायरेक्शन ये है, तो माइनस का टेन आई बराबर जीरो।
डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन वो
डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन मैं उधर ही जा रहा हूँ, मैं जो लूप लिख रहा हूँ उसी डायरेक्शन में जा रहा हूँ, मैं लूप का नाम वैसे लिख रहा हूँ, ठीक है, जिधर मैं जा रहा हूँ, लूप का, का जो नाम है वही मेरी डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन है, ठीक है। तो फाइव से डिवाइड कर दो तो आएगा माइनस का आई टू माइनस का two times I two plus I three plus का टू माइनस का टेन, और आई को क्या ले सकते हैं, I one plus I two बराबर जीरो। अब देखो I one I to में एक, एक और रिलेशन आ जाएगा, तीन relation I one I two I three में आ गए, एक रिलेशन भाई I one I two I three में ये relation, I one I two I three में ये रिलेशन, और इसको कैलकुलेट कर लोगे एक तीसरा रिलेशन आ जाएगा। तीनों को सॉल्व करके I one I two I three की वैल्यू निकाल लेंगे। हाँ तो हो सकता है हमारा कैलकुलेशन बड़ा स्ट्रांग है ना, तो फोर आई थ्री कर दो, वो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो प्लस माइनस चलता है। कभी चश्मा ऐसे देखा तो उसमें बाईफोकल हो गया, नहीं दिखा उधर, ठीक है। इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं, एक बार चेक कर लीजिएगा। <clears throat> रूल देखिए, मैथमेटिक्स तो two into two twenty two भी लिख जाते कभी कभी। इसको जब ब्रैकेट खोलो कितना आएगा, माइनस का आई टू माइनस का टू आई टू माइनस का टू आई थ्री प्लस का टू माइनस का टेन कहाँ से आ गया, फाइव से डिवाइड कर दिया था ना, ये नहीं दिख रहा होगा। माइनस का टू आई वन माइनस का टू आई टू बराबर जीरो, तो आई टू माइनस का टू आई टू माइनस का थ्री आई टू और माइनस का फोर आई टू, तो माइनस का फाइव आई टू और माइनस का टू I three minus का टू I one plus का टू बराबर जीरो। माइनस को उधर ले जाओ तो five I two plus two I three plus two I one बराबर टू। ये क्वेश्चन नंबर फोर डाल दो। आप टू थ्री फोर सॉल्व कर लो। कैसे सॉल्व करोगे? देखो पहले टू और थ्री को सॉल्व करोगे, टू और थ्री को, और मान लिया आपने इसको सॉल्व करके क्या कैंसिल करा दिया, I one cancel करा दिया, तो आपका रिलेशन किसके किसके टर्म में आएगा, आई टू और I three के टर्म में। तो इसको इसको सॉल्व करा करके I one cancel कराओ, तो अगला एक और ही क्वेश्चन आएगा आई टू I three में। अब दोनों दो दो के टर्म में आ गए, उनको सॉल्व करिए, I one I two I three निकाल लीजिए। आप सुनिए ध्यान से, ये जो डायरेक्शन ऑफ करंट आपने मानी थी, इसमें जिसकी डायरेक्शन उल्टी होगी उसका साइन चेंज हो जाएगा। तो जैसे आपने करंट <clears throat> I three निकाली और I three negative आ गई, तो समझ लीजिए कि I three की डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। तो आपको फिर कैलकुलेशन नहीं करना है, आपको लिख देना है कि this current will be along D से बी, वो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। यानी कि आई टू इधर से आएगी, आई जब आई टू इधर आएगी तो उनसे कहेगी तुम यहाँ ना आओ, हम ऐसी आ रही हैं ना, ऐसी तो फिर ऐसे निकल चल बे मॉर्निंग वॉक। तो ये हमको नहीं मालूम था ना कौन किधर जाएगा, समझ में बात आई नहीं आई?